हलो दोस्तों कैसे हो आप सब वेलकम टू माई चैनल माई क्रियेशन आज के इस वीडियो में जानेंगे कुकिंग रिलेटेड इंग्लिश वार्ट्स तो चलो शुरू करते हैं वीडियो लेकिन उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ल पकाना पकाना को इंग्लिश में कूक कहते हैं कूक कूटना कूटना को इंग्लिश में रैमिंग कहते हैं रैमिंग पीसना पीसना को इंग्लिश में ग्राइंडिंग कहते हैं ग्राइंडिंग उबालना उबालना को इंग्लिश में बॉयल कहते हैं बॉयल सेखना, सेखना को इंग्लिश में बेग कहते हैं, बेग चलाना, चलाना को इंग्लिश में टू स्टेरिंग कहते हैं, स्टेरिंग बेलना, बेलना को इंग्लिश में टू रोल कहते हैं, टू रोल भूनना, भूनना को इंग्लिश में रोस्ट कहते हैं, रोस्ट चीलना, चीलना को इंग्लिश में पील ओफ कहते हैं, पील ओफ गूदना, गूदना को इंग्लिश में टू नीड कहते हैं, टू नीड काटना, काटना को इंग्लिश में कट कहते हैं, टू कट चानना, चानना को इंग्लिश में स्ट्रेन कहते हैं, टू स्ट्रेन तलना, तलना को इंग्लिश में फ्राई कहते हैं, फ्राई मसलना, मसलना को इंग्लिश में मैश कहते हैं, मैश धोना, धोना को इंग्लिश में वोश कहते हैं, वोश निकालना, निकालना को इंग्लिश में एक्स्ट्रेक्ट कहते हैं, एक्स्ट्रेक्ट चकना, चकना को इंग्लिश में टेस्ट कहते हैं, टेस्ट फैटना, फैटना को इंग्लिश में बीट कहते हैं, बीट मिलाना, मिलाना को इंग्लिश में मिक्सिंग कहते हैं, मिक्सिंग पिगलाना, पिगलाना को इंग्लिश में मेल्टिंग कहते हैं, मेल्टिंग छिड़कना, छिड़कना को इंगलिस में स्प्रिंकल कहते हैं, स्प्रिंकल भाब देना, भाब देना को इंगलिस में स्टीम कहते हैं, स्टीम सजाना, सजाना को इंगलिस में डेकोरेट कहते हैं, डेकोरेट परोशना, परोशना को इंग्लिस में सौफ कहते हैं, सौफ अगले वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई